दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे doctor Fixit LW plus और Dr Fixit URP, जो आप दोनों केमिकल ये देख रहे हैं, ये दोनों केमिकल को हमें कहाँ कहाँ पे इस्तेमाल करना है, इसका इस्तेमाल कैसे करना है, किस काम में कौन सा केमिकल को इस्तेमाल करना है, क्योंकि बहुत लोग क्या करते हैं, इसमें गड़बड़ करते हैं। उनको पता नहीं होता है कि LW+ कहाँ पे लगाया जाए, वो वहाँ पे URP का इस्तेमाल कर लेते हैं, जहाँ पे URP लगाने का ज़रूरत होता है वहाँ पे LW+ का इस्तेमाल कर देते हैं। तो वहाँ पे क्या होता है कि जो आपको फ़ायदा मिलना चाहिए वो फ़ायदा मिलता नहीं है। साथ में मैं ये दोनों केमिकल का क्या-क्या फ़ायदा है वो चीज़ बताऊंगा, कितना कितना इसका रेट आपको मार्केट में मिलता है, कितने कितने का पैकिंग अवेलेबल है, और दोनों जो केमिकल है आपको कितना कवरेज एरिया देता है, और दोनों के अपने अपने क्या फ़ायदे क्या नुकसान है, सब कुछ अब मैं आपको डिटेल में बताऊँगा। सबसे पहले दोस्तों आप ये समझ लीजिए कि घर में आपका मेनली पाँच जगह से पानी लीकेज होने की समस्या होती है। सबसे पहले कहाँ, आपकी एक छत से हो सकती है, दूसरा आपके bathroom से होती है, तीसरी जो बाहरी दीवार होती है, अगर दीवार में या प्लास्टर में वहाँ पे हल्की सी क्रैक है तो वहाँ क्रैक से आपका क्या है कि दीवार में सीपेज आने का चांस रहता है, बारिश का पानी डायरेक्ट पड़ता है आपके दीवार पे तो वहाँ से लीकेज होने का चांस होता है। फिर जो आपका जो टैंक होता है, टैंक से लीकेज होने का चांस रहता है। और सबसे पहला जो आप काम करते हैं, जो आपका फुटिंग बनाते हैं, जो फाउंडेशन अपने बिल्डिंग का बनाते हैं, तो जो नीचे डीपीसी डालते हैं, तो अगर डीपीसी अगर आप वहाँ पे waterproofing नहीं किए तो वहाँ से पानी आने का चांस रहता है। तो ये बहुत बड़ी समस्या होती है। ये पांच जगह अगर हम अच्छे से केमिकल इस्तेमाल कर लिए तो फिर हम बहुत बड़ी समस्या से बच सकते हैं। घर में किसी तरीके का भी सीलन आने का चांस नहीं रहेगा, वहाँ पर लीकेज होने का चांस नहीं रहेगा। तो सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे Dr Fixit LW+ का। तो ये एक लिक्विड waterproofing कंपाउंड है और ये जो केमिकल है Dr Fixit LW+, ये घर के सभी कामों, जैसे कि आप अगर घर का फुटिंग डलवा रहे हैं या फाउंडेशन जो बनवाते हैं नीचे, तो वहाँ पे आपको ये इस्तेमाल करना है। कहाँ पे, फाउंडेशन के नीचे जो हम पीसीसी जो हम डालते हैं ना, उसी पीसीसी में आपको ये केमिकल मिलानी है, तब जाके वहाँ फुटिंग से आपका पानी आने का चांस नहीं रहेगा। फिर आप कॉलम की ढलाई करें तो उसमें आपको LW+ मिलानी है, बीम हो गया, छत हो गया, सभी जगह जहाँ पे भी आपको कंक्रीट का काम करना है सभी जगह आपको LW+ का इस्तेमाल करना है।
फिर जो हम
घर में प्लास्टर करते हैं तो वहाँ पे प्लास्टर का जो मसाला बनाते हैं उसमें भी आपको LW+ इस्तेमाल करेंगे तो आपका दीवार waterproof होती जाएगी। प्लास्टर जो है वो अच्छा एक बॉन्डिंग एजेंट का काम करेगा, वहाँ पे आपकी प्लास्टर में कभी क्रैक नहीं आएगी। ये जो केमिकल है Dr Fixit LW+, ये सीमेंट कंक्रीट के साथ एक बहुत अच्छा बॉन्डिंग एजेंट का काम करता है और कंक्रीट को क्रैक होने से बचाता है। वहीं जो Dr Fixit URP जो आप ये देख रहे हैं, ये ज़्यादातर कहाँ पे यूज होता है, जैसे कि हमारे छत का जो waterproofing हम करते हैं, या छज्जा हो गया, हमारा bathroom का waterproofing हो गया, कंक्रीट का कहीं पे ज्वाइंट है, जैसे कि दो छत हम जोड़ते हैं, पुराना आपका छत बना हुआ है फिर नया हम उसमें जोड़ना है, तो उस ज्वाइंट पे हम Dr Fixit URP use करेंगे। फिर कंक्रीट का रिपेयर हो गया, जैसे कि ज़्यादा कॉलम वगैरह आपका टूट गया है या स्लैब में कहीं से रिपेयर है, उसको दोबारा से आपको कंक्रीट डाल के उसको पूरा करना है, तो वहाँ पे भी आपको Dr Fixit URP इस्तेमाल करना है। तो दोनों के अलग-अलग इस्तेमाल और दोनों का अलग-अलग जगह है Application कि कहाँ पे कौन सा इस्तेमाल किया जाए। तो Dr Fixit LW+ जो केमिकल है, ये आप जब इस्तेमाल करते हैं कंक्रीट में मिक्सिंग जब आप मसाला बनाते हैं तो उसमें जब आप उसको मिलाते हैं तो ये कंक्रीट को शुरुआत से ही waterproofing कर देता है। और ये छत में, छत के जब आप ढलाई करते हैं तो उसमें अगर मिला देते हैं मसाले में, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं मिलाया जा रहा है, तो ये छत को क्रैक होने से बचाता है। जैसे देखा जाता है कि छत ढलाई के कुछ दिनों बाद या एक, एक या दो दिन बाद छत में थोड़ा-थोड़ा क्रैक आने लगता है, तो ये क्या करता है कि छत को क्रैक होने से बचाता है, साथ में ये कंक्रीट की वर्केबिलिटी को बढ़ा देता है। अगर आप ये केमिकल प्लास्टर में मिलाए होते हैं तो प्लास्टर को ये क्रैक से बचाता है। और जब आप कंक्रीट का मसाला बनाते हैं तो उसमें ये केमिकल मिला देते हैं तो जो कंक्रीट और सीमेंट के बीच में जो एयर बबल बनता है, यानी जो वॉइड्स बनता है, तो वो वॉइड्स को ये केमिकल बिल्कुल ख़त्म कर देता है। वो बहुत अच्छा यहाँ पे एक बॉन्डिंग एजेंट का काम करता है। और सबसे बड़ी बात दोस्तों कि जब कंक्रीट में हम मसाला बनाते हैं तो उस टाइम क्या होता है कि पानी ज़्यादा मिलाया जाता है। कंक्रीट को अच्छे से फैलाने के लिए ठेकेदार लोग क्या करते हैं कि पानी का ज़्यादा यूज करते हैं। तो वहाँ पे क्या है कि अगर आप ज़्यादा पानी का इस्तेमाल करेंगे तो कंक्रीट का स्ट्रेंथ कम हो जाता है। तो ये जो आप केमिकल इस्तेमाल करेंगे तो केमिकल क्या होता है कि कंक्रीट की फ्लोएबिलिटी, यानी कि उसको फैलाने का, उसका वर्केबिलिटी, यानी कि वो जल्दी क्या है कि सेट ना हो कंक्रीट अगर ज़्यादा टेम्परेचर है तो। तो वहाँ पे क्या है कि ये कंक्रीट के सेटिंग टाइम को बढ़ाता है ये केमिकल, तो आपको ज़्यादा टाइम मिल जाता है उसको फैलाने का। अगर क्या है कि आप ज़्यादा, कई बार देखा जाता है कि मसाला एक बार डल गया, आप उसको फैलाइन फैलाए नहीं तो जमने लगता है, मसाले का स्ट्रेंथ कम हो जाता है। तो ये केमिकल मिलाएंगे तो आपको ये फ़ायदा मिलेगा कि आपको टाइम थोड़ा ज़्यादा मिल जाएगा, उसका वर्केबिलिटी बना रहेगा। पानी इसमें कम, मसाले में पानी की खपत कम होगी। जितना कम आप पानी डालेंगे, ज़रूरत से ज़्यादा पानी डाल देने पे मसाले की स्ट्रेंथ कम हो जाती है। तो ये केमिकल मिलाएंगे तो पानी का खपत वहाँ यूज कम होगा, तो जितना कम पानी यूज करेंगे तो कंक्रीट का मजबूती उतना बढ़ता रहेगा, यानी बना रहेगा। और जब हम ये केमिकल अपने प्लास्टर के मसाले में यूज करें और बाहरी दीवारों पे प्लास्टर करते हैं तो ये बाहरी दीवारों को क्रैक से तो बचाता ही है, साथ में ये दीवारों को waterproofing भी प्रदान करता है। जिससे क्या है कि अगर बाहरी दीवारों पे बारिश का पानी पड़ रहा है तो बारिश के पानी जो है वो दीवारों के अंदर जो डैम्पनेस देखा जाता है, सीलन देखा जाता है, वो आने नहीं देता है, उसको रोकता है। अब बात कर ले Dr Fixit URP के, तो Dr Fixit URP पीडीक्रीट 301 जो आप ये देख रहे हैं, ये सीमेंट के साथ मिक्स करके bathroom का waterproofing करना हो, छज्जों का waterproofing करना हो, छत का waterproofing करना हो, वहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है। ये URP 301 जो है ये सीमेंट के साथ मिक्स करके उसका पेस्ट बना लिया जाता है और फिर आपको दीवार पे लगानी हो या छत पे लगानी हो, आपको पेस्ट बनाने के बाद पेंट ब्रश जो होती है उसकी मदद से दो कोट में आपको दो, दो अलग अलग डायरेक्शन में। दो कोट में आपको ये लगानी बहुत ज़रूरी होती है ताकि प्रॉपर आपको वाटर प्रूफिंग का ये काम करे। जब आप ये दो कोट में लगा लें, जब ये सूख जाती है तो यह एक 300 माइक्रोन की प्लास्टिक फिल्म बना देती है। इसका पेस्ट बनाने के टाइम में बस आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि इसका पेस्ट में बनाते टाइम में आपको पानी का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है। Dr Fixit URP जो है ये पुराने छत पे आपका अगर कहीं क्रैक है तो उस क्रैक को रिपेयर करने के लिए भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर क्रैक को रिपेयर करने से पहले आपको करना क्या होगा कि जहाँ पे क्रैक है उसको थोड़ा-थोड़ा पहले छेनी हथौड़े से और उस क्रैक को बड़ा कर लेना है। फिर वायर ब्रश से जितने भी डस्ट पार्टिकल्स या पपड़ी वगैरह जो हैं उसको सफाई कर लेनी है पानी मार के अच्छे से। फिर उसमें आपको क्या करना है, ये पेस्ट भर देनी है। इस तरीके से आपका जो क्रैक है वो हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। ये जो केमिकल है Dr Fixit URP, ये आप दीवारों के सीपेज में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे आपके किसी दीवार पे बहुत सीपेज है तो आप क्या करेंगे, वहाँ का पहले प्लास्टर को अच्छे से पपड़ी को हटा दें, सफाई कर दें, फिर वहाँ पे ये जो सीमेंट और URP जो है मिक्स करके और आपको पूरे दीवारों पे लगा देनी है। फिर उसके ऊपर से आप प्लास्टर कर देंगे तो आपका दीवारों में कभी भी सीलन नहीं आएगी। Dr Fixit URP जो है ये मैं आपको बताया कि जैसे आप पहले से एक छत ढाले हुए हैं लेकिन आपको और उस छत को आगे बढ़ाना है तो वहाँ पर क्या है कि आपको छत को तोड़ना होता है। तोड़ के छत आप पहले टेपर तोड़ते हैं, तोड़ के उसमें से सरिया को निकालते हैं, फिर उसको ज्वाइन करते हैं, तब वहाँ पे कंक्रीटिंग यानी छत की ढलाई करके उसको आगे करते हैं। तो वो जो ज्वाइंट होता है उसी ज्वाइंट पर से देखा जाता है कि अक्सर पानी टपकने, पानी लीकेज होने की समस्या बनी रहती है। तो उस ज्वाइंट को आपको ढलाई करने से पहले वहाँ पे Dr Fixit URP का जो घोल होता है सीमेंट के साथ बनाकर और अच्छे से उस पर लगा देनी है। लगाने के बाद तब आपको कंक्रीट की ढलाई करनी है। जब ढलाई हो जाए तो फिर ऊपर से आपको इसी केमिकल से एक बार waterproofing उस पर कर देनी है। तो आपका जो ज्वाइंट होगा वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा और आपका जो छत होगा कभी भी वहाँ से टपकने या सीलन आने की समस्या नहीं रहेगी। दोस्तों कई बार मैं साइट पे देखा हूँ कि लोगों को ज़्यादा जानकारी नहीं होता है, जो हमारे मिस्त्री होते हैं वो क्या करते हैं, जहाँ पे आपका URP इस्तेमाल होना चाहिए, जैसे आपके bathroom में waterproofing के लिए, आपके छत पे waterproofing के लिए, वहाँ पे वो क्या करते हैं कि LW+ जो होती है उसी को क्या करते हैं सीमेंट में मिला के उसका waterproofing कर देते हैं और बोलते हैं क्या कि आपका अब waterproofing हो गया, कहीं से पानी लीकेज होने की समस्या नहीं होगी। लेकिन जब बारिश का टाइम आती है या जब छत पे पानी लगता है या कहीं से पानी bathroom में आती है तो देखा जाता है कि वो समस्या जो थी जो का त्यों बनी हुई है। तो इसलिए आपको कभी भी जो ये दोनों केमिकल है इस्तेमाल करनी है, कहाँ पे कौन सी करनी है, कैसे करनी है, आपको जानकार आदमी से पहले सुझाव लेनी है, उसके बाद इस्तेमाल करनी है। अब समझते हैं कि दोनों केमिकल का इस्तेमाल कैसे करना है, कैसे उसका जो पेस्ट है वो बनानी है और साथ में दोनों का कवरेज एरिया कितना होता है। तो अगर आप Dr Fixit LW+ अपने कंक्रीट वगैरह में या फिर प्लास्टर में इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको एक बोरी का अगर एक बोरी सीमेंट का अगर कंक्रीट का मसाला बना रहे हैं तो उसमें आपको दो सौ M L L W plus डालनी है। या प्लास्टर में भी अगर आप एक बोरी सीमेंट का मस, प्लास्टर का मसाला बना रहे हैं तो उसमें भी आपको दो सौ एम एल ही केमिकल डालनी है वहाँ पे। और वहीं जो URP होता है, URP आपको जो बनानी है, जो पेस्ट इसकी तैयार करनी है, तो उसके लिए आपको क्या करनी है कि अगर आप एक के जी URP लेते हैं तो उसमें आपको डेढ़ के जी सीमेंट मिलानी है और ये दोनों को अच्छे से पेस्ट तैयार करना है, इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं मिलानी है। और जो URP आपको कवरेज देती है, आपको लगभग एक केजी में 20 से 25 स्क्वायर फीट एरिया आराम से कवर कर लेती है दो कोट में। अब बात कर ले दोस्तों कि रेट के बारे में तो और कितने कितने का पैकेट आपको मिलता है। तो जो Dr Fixit LW plus हमारा केमिकल है वो आपको दो सौ एम एल का जो पैकेट है वो आपको चालीस से पैंतालीस रुपये में मिल जाती है। एक लीटर का जो पैकेट है वो आपको लगभग एक सौ पचास से एक सौ साठ रुपये में मिल जाती है। पाँच लीटर का जो पैकेट है ये आपको लगभग साढ़े छः सौ रुपये में मिल जाती है। दस लीटर की पैकेट आपको लगभग ग्यारह सौ नब्बे रुपये में मिल जाती है। बीस लीटर की इक्कीस सौ दस रुपये में मिल जाती है और पचास लीटर की लगभग इक्यावन सौ पचास रुपये में मिल जाती है। वहीं जो Dr Fixit URP है ये आपको दो सौ ग्राम का जो पैकेट होता है ये पचासी रुपये में मिल जाती है। पाँच सौ ग्राम का जो पैकेट होता है लगभग आपको एक सौ अस्सी से एक सौ नब्बे रुपये में मिल जाती है। एक के जी का जो ये पैकेट होता है ये आपको लगभग तीन सौ पचास रुपये के मिल जाती है। पाँच के जी का जो ये डब्बा होता है ये आपको लगभग सोलह सौ साठ रुपये की मिल जाती है। दस लीटर का जो पैकेट होता है ये आपको लगभग तीन हज़ार पैंतीस रुपये की मिल जाती है और बीस लीटर का जो ये आपको डब्बा होता है ये आपको लगभग बावन सौ या तिरपन सौ की मिल जाती है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो समझ में आ गया होगा, वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल है तो कमेंट जरूर कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर कर दीजिएगा और चैनल पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।